नमस्कार दोस्तों, तो हम लोग कंप्लीट कर रहे थे घटना चक्र की पूरी की पूरी सीरीज और इस सीरीज में आज हम लोग बात करेंगे आधुनिक भारत के अंतर्गत घटना चक्र की 20 नंबर टॉपिक, जिसका नाम है दिल्ली दरबार एवं राजधानी परिवर्तन। छोटा सा टॉपिक है लेकिन इंपॉर्टेंट है और सबसे इंपॉर्टेंट कि इसमें थ्योरी पोर्शन को शामिल नहीं किया गया है, डायरेक्ट ही, ठीक है, घटना चक्र ने इसमें एमसीक्यू को यहाँ पे तुरंत लगा दिया है, जिसको हम लोग 10-11 एमसीक्यू है। चलिए तेजी में फटाफट देखते हैं, लेकिन देखने से पहले चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। आने वाले दिनों में हम लोग घटना चक्र की पूरी पूरी सीरीज कंप्लीट करने वाले हैं। नंबर वन प्रश्न, ब्रिटिश काल में दिल्ली के पहले भारत की राजधानी कहाँ थी? ब्रिटिश काल में दिल्ली के पहले भारत की राजधानी कहाँ थी? वो राजधानी थी यहाँ पे कलकत्ता में। देखिए एक्सप्लेनेशन, ब्रिटिश काल में दिल्ली से पहले भारत की राजधानी कलकत्ता थी। ब्रिटेन के राजा यही है जॉर्ज पंचम, नाम एकदम याद कर लीजिए, जॉर्ज पंचम। इसके भारत आगमन 12 दिसंबर 1911 के समय बंगाल विभाजन रद्द कर भारत की राजधानी कलकत्ता से दिल्ली स्थानांतरित करने की घोषणा की गई। लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय के कार्यकाल में यह कलकत्ता से दिल्ली स्थानांतरित हुई। 1 अप्रैल 1912 को दिल्ली की राजधानी पुनः इसको बनाई गई। तो ठीक है, यहाँ पे स्थानांतरण किसने किया? राजा जॉर्ज पंचम ने दिल्ली में कर दिया। दिल्ली से पुनः कलकत्ता किसने लाया? लॉर्ड हार्डिंग, ठीक है, वायसराय लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय। प्रश्न नंबर टू, 1912 में जब राजधानी कलकत्ता से दिल्ली लाई गई उस समय भारत का वायसराय कौन था? पता ही होगा आप लोगों को कि अठारह सौ अंठावन से गवर्नर जनरल के पद को बदल के, ठीक है, भारत के वायसराय यहाँ पे बना दिया गया। उस समय था यहाँ पे लॉर्ड हार्डिंग, ऊपर दिया भी है लॉर्ड हार्डिंग। दिल्ली भारत की राजधानी बनी, दिल्ली भारत की राजधानी बनी कब? 1911 में बना है, ध्यान रखिएगा। उल्लेखनीय है कि दिल्ली को राजधानी बनाने की घोषणा वर्ष 1911 में की गई, जबकि कलकत्ता से दिल्ली उसका स्थानांतरण वर्ष 1912 में हुआ। अतः स्थानांतरण के संबंध में ध्यान रखिएगा, स्थानांतरण के संबंध में यदि विकल्प में 1911 एवं 1912 हो दोनों दिया होगा तो सर्वाधिक क्या होगा? 1912 होगा, क्योंकि 1912 में ही लॉर्ड हार्डिंग के द्वारा वापस लाया गया है। नेक्स्ट, किस वर्ष भारत की राजधानी कलकत्ता से दिल्ली स्थानांतरित की गई? अब स्थानांतरित बोल रहा है, ठीक है, स्थानांतरित कब की गई? दिल्ली से, ध्यान रखिए, कलकत्ता से दिल्ली स्थानांतरित की गई, इसीलिए यहाँ पे 1912 यहाँ पे दे दिया गया है, क्योंकि 1912 ऑप्शन में दिया है। नेक्स्ट, किस वर्ष भारत की राजधानी कलकत्ता से दिल्ली आई? अब यहाँ पे 1912 नहीं दिया है, 1911 ही दिया है, करेक्ट डी।
दिल्ली में उनके राजकीय प्रवेश के अवसर पर बम फेंका गया था। अब ये बताने की जरूरत नहीं है किसके अवसर पर, ठीक है, लॉर्ड हार्डिंग पर, ठीक है, जब कर दिया गया, आया है तो फिर बम फेंक दिया गया। कुछ अमीर चंद्र वगैरह लोग थे इसमें, मतलब काफ़ी, ठीक है, पनिशमेंट तो उनको मिला ही मिला। लॉर्ड हार्डिंग इस विभ्रम के प्रभाव व संतुष्टिकरण विषय कार्य कर रहा था कि इनके द्वारा क्रांतिकारी आंदोलन को सफलतापूर्वक दबाया जा सकता है, परंतु शीघ्र ही उसका उस समय मोह भंग हो गया जब उसी पे क्या कर दिया गया, अटैक कर दिया गया, हालत खराब हो गया उसका। कब? 23 दिसंबर 1912 को दिल्ली में राजधानी स्थानांतरण के औपचारिक समारोह के अवसर पर वह जुलूस के रूप में दिल्ली में प्रवेश ही कर रहा था, तब तक उस पर चांदनी चौक पे बम मार दिया गया। क्रांतिकारी देखिए यहाँ पे जो हार्डिंग बम कांड में शामिल नहीं थे, शामिल कौन नहीं थे? भगवती चरण वोहरा। बाकी इन तीनों का नाम एकदम क्लियर कर लीजिए, मास्टर अमीर चंद, भाई बाल मुकुंद, अवध बिहारी, ये तीनों ही हार्डिंग बम कांड में शामिल थे। हार्डिंग बम कांड दिल्ली षड्यंत्र केस के रूप में परिचित है। इसमें तेरह व्यक्तियों को अभियुक्त बनाया गया, जिसमें मास्टर अमीर चंद, दीनानाथ, भाई बाल मुकुंद, बलराज भैला, बसंत कुमार, अवध बिहारी को गिरफ्तार किया गया। इसमें चार लोगों को फांसी तथा दो को सात वर्षों के कारावास की सजा हुई। दीनानाथ सरकारी गवाह बन गया था। भगवती चरण वोहरा इसमें नहीं थे। इसमें मुख्य भूमिका निभाने वाले रास बिहारी बोस जापान भाग गए तथा मुकदमे से बच गए थे। क्वेश्चन नंबर आठ, ब्रिटिश शासन के दौरान बिहार को एक अलग प्रांत का दर्जा किस वर्ष प्राप्त हुआ? ये हुआ था 1912 में। ध्यान रखिएगा, बिहार को एक अलग प्रांत का दर्जा किस वर्ष प्राप्त हुआ? 1912 में। नेक्स्ट देखिए एक्सप्लेनेशन। दिसंबर 1911 में ब्रिटिश सम्राट जॉर्ज पंचम और महारानी मेरी के भारत आगमन पर उनके स्वागत हेतु दिल्ली में एक दरबार का आयोजन किया गया। दिल्ली दरबार में ही सम्राट ने बंगाल विभाजन को रद्द घोषित किया, साथ ही बिहार और उड़ीसा को बंगाल से अलग कर दिया। यह विभाजन वर्ष 1912 से लागू हुआ। एक अप्रैल 1936 को उड़ीसा बिहार से अलग कर दिया गया। तो ठीक है फ्रेंड्स, यही था। ठीक है, आठ प्रश्नों को इसमें शामिल किया गया था, छोटा सा टॉपिक था। कल का टॉपिक इंपॉर्टेंट होने वाला है, कल मेरे साथ बने रहिए और इसको रिपीट एंड रिपीट करते रहिए, क्योंकि सारे एग्जाम अपकमिंग आने ही वाले हैं। जितना रिवीजन करेंगे आपके लिए बेहतर होगा। ठीक है फ्रेंड्स, thanks for watching. जय हिंद।